नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका। मैं हूं आपके साथ भास्कर डोभाल और आप देख रहे हैं GO vlogs. दोस्तों, हर व्यक्ति की हथेली में जीवन रेखा और मस्तिष्क रेखा, हृदय रेखा और भाग्य रेखा और दूसरी कई रेखाओं के साथ साथ धन संबंधी रेखाएं भी लेकर आता है। अगर आप अपनी हथेली को थोड़ा गौर से देखेंगे तो आपको इनमें अपने जीवन का हाल नज़र आ जाएगा। आप खुद जान जाएंगे कि आपकी किस्मत आपका कितना साथ देगी और आपकी जो आर्थिक स्थिति है, जो पैसों की स्थिति है, जो धन की स्थिति है, वो कैसी रहेगी। क्या आप अपनी कमाई से धनवान बनेंगे या कहीं से आपको धन का लाभ मिलेगा जिससे आप धनी हो जाएंगे, या आपको हमेशा पैसों की कमी रहेगी, पैसों की तंगी रहेगी, काफ़ी मेहनत के बाद भी घर में निर्धनता छाई रहेगी। आइए दोस्तों देखते हैं आपकी हथेली को, आपकी हथेली क्या कहती है, आपकी धन रेखाएं क्या कहती हैं। आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है आप लोगों से, जिन व्यूअर्स ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, जब ये वीडियो चल रही है इसके नीचे रेड कलर में सब्सक्राइब लिखा होगा, साथ में घंटी का एक आइकन होगा, उसको भी दबाइए सबसे पहले महत्वपूर्ण वीडियो देखने के लिए। तो एक एक रेखा को देखते हैं, एक एक लक्षण को देखते हैं, एक एक चिन्ह को देखते हैं, बड़ी सरलता से देखने की कोशिश करेंगे और आप भी वीडियो को स्किप ना करें, सरलता से देखिए, समझिए, आपको सारी चीज़ समझ में आ जाएगी। दोस्तों देखो, सबसे पहले अगर आपकी हथेली में हमारे ये रिंग फिंगर है, इसके नीचे के भाग को हम सूर्य पर्वत कहते हैं। ये पर्वत, ये अंगूठा है, इसके नीचे के भाग को हम शुक्र पर्वत कहते हैं और ये हमारी तर्जनी उंगली है, इसके नीचे के हिस्से को हम गुरु पर्वत कहते हैं। ये तीनों पर्वत उठे हुए हैं तो यह संकेत है कि शुक्र पर्वत भौतिक सुख को दर्शाता है, गुरु पर्वत आपकी लीडरशिप को, नेतृत्व क्षमता को, और सूर्य पर्वत जो है आपकी प्रसिद्धि को, मान सम्मान को दर्शाता है। अगर ये तीनों चीज़ें आपके साथ हैं तो आपकी आर्थिक स्थिति बहुत मजबूत रहेगी, बहुत पैसा आएगा आप लोगों के पास, बहुत धन आप लोग कमाएंगे। दूसरा, अगर दोस्तों आपकी हथेली में ये जीवन रेखा हो और मणिबंध से निकलकर कोई भाग्य रेखा ये शनि पर्वत तक जाती हो और ये हृदय रेखा मिलकर एम की आकृति बना रही हो, जैसे यहाँ बन रही है, तो आप 35 से लेकर 55 साल के बीच खूब धन कमाएंगे। इस आकृति और इस रेखा का मतलब ये भी है, ये संकेत भी देती है कि आपके जीवन में धन का आगमन विवाह के बाद तेजी से होगा। अब हम तीसरे पॉइंट पे चलते हैं। देखो दोस्तों, जिसके हाथ में मणिबंध से लेकर और शनि पर्वत तक कोई रेखा निर्दोष तरीके से जारी हो, इसमें कोई दोष ना हो, कहीं ये खंडित ना हुई हो या कोई रेखाएं इसको काट नहीं रही हो, तो ऐसे जातकों के पास धन का लाभ अपने आप अचानक ही मिलता रहता है समय समय पर। ऐसे व्यक्ति पूर्व जन्मों के अच्छे कर्मों से धनवान बनते हैं। इनकी सफलता में इनकी मेहनत से अधिक भाग्य का हाथ होता है। अब हम चौथी चीज के ऊपर जाएंगे। अगर यदि भाग्य रेखा मणिबंध से लेकर मध्यमा उंगली के ये तीसरा पोर है, यहाँ तक पहुँच जाए, ये फर्स्ट पोर है, सेकंड पोर है और ये थर्ड पोर है, तीसरा पोर, यहाँ तक पहुँच गई हो तो इन जातकों के पास कभी धन नहीं टिक पाता है। हालांकि ये जातक मेहनत करने में कभी पीछे नहीं रहते हैं, चाहे वो स्त्री हो या पुरुष हो। दरअसल इनका भाग्य ही जीवन में उतार चढ़ाव लाता रहता है। अब हम पांचवी लाइन की बात करेंगे। देखिए, Hastrekha विज्ञान के अनुसार, हमारे समुद्र शास्त्र के अनुसार, यदि भाग्य रेखा, ये हमारी भाग्य रेखा जारी है, कहीं कटी फटी या फिर जंजीर नुमा हो और वो मस्तिष्क रेखा पर आकर रुक जाए, मानी यहाँ बीच में गैप है और कई रेखाएं इनको काट रही है या ये जंजीर नुमा है, स्पष्ट नहीं है, और ये माइंड लाइन पर आके रुक जाए, तो ऐसे व्यक्ति को आर्थिक मामलों में कष्ट का सामना करना पड़ता है। इनके पास पैसों की कभी परिपूर्ण मात्रा में नहीं रहती है और पैसे टिकते नहीं, जीवन में संघर्ष रहता है। अगर भाग्य रेखा दोषयुक्त है तो आपको फलित ज्योतिष के अनुसार बड़े ही सरल और अचूक उपाय करने चाहिए। आपके इर्द गिर्द आपके कुल पुरोहित हों, सात्विक कोई व्यक्ति हो तो उनको अपना हाथ दिखाएं और उनसे सलाह लेके अचूक उपाय करिए तो धीरे धीरे ये दोष खत्म होगा और आपके पास धन भी आएगा, टिकेगा भी और रहेगा भी। अब हम छठी बात करते हैं। अगर आपकी हथेली में कहीं भी रेखाएं छिन्न भिन्न अवस्था में हैं, बहुत छिन्न भिन्न अवस्था में ही इधर उधर खूब घूम रही हैं, तो यह गरीबी का, वो संघर्ष का एक बड़ा लक्षण होता है। अब हम सातवीं लाइन की बात करेंगे। देखो दोस्तों, अगर कोई रेखा मणिबंध से निकलकर और शनि पर्वत पर जा रही हो और उस भाग्य रेखा से कोई ब्रांच निकलकर हमारी ये सूर्य पर्वत की ओर पहुंच रही हो तो आप आर्थिक मामलों में भाग्यशाली हो गए, आप सामाजिक क्षेत्र में प्रतिष्ठित भी होंगे। आठवीं लाइन की बात करें, यदि हमारा ये तर्जनी उंगली है, इसके नीचे के भाग को हम गुरु पर्वत कहते हैं। ये देवऋषि गुरु का स्थान है, बृहस्पति जी का स्थान है। अगर यहाँ पर कोई त्रिशूल नुमा बन रहा है, रेखाओं से कोई आकृति बन रही है त्रिशूल की, तो जिस जातक के हाथ में ये बनता है वो जातक चाहे महिला हो या पुरुष हो, प्रशासनिक क्षेत्र में अप्रत्याशित सफलता मिलती है उनको। यहाँ ये बात ध्यान रखें कि त्रिशूल को किसी अवरोध या रेखा ने काटा नहीं हो, वरना त्रिशूल के प्रभाव में कमी आ जाती है। अब हम नौवें पॉइंट की बात करें। देखो, हमारी Hastrekha में धन संपदा का विचार अनेक रेखाओं और चिन्हों से किया जाता है, लेकिन उनमें भी इस भाग्य रेखा के बाद दूसरे नंबर पर आता है हमारा बुध पर्वत, यानी ये कनिष्ठा उंगली है, सबसे छोटी उंगली है हमारी, उसके नीचे के हिस्से को हम बुध पर्वत कहते हैं। यह पर्वत जो है भौतिक संपदा एवं भौतिक समृद्धि का सूचक होता है, इसीलिए आज के युग में इसका महत्व सर्वाधिक हो जाता है।
जिन जातकों के हाथ में चाहे महिला हो या पुरुष हो, ये बुध पर्वत उन्नत होता है, विकसित होता है, परिपूर्ण होता है। वे जिस काम में हाथ डालते हैं उसमें पूरी सफलता अर्जित करते हैं। धन के मामले में इनको कभी तंगी का सहारा नहीं होता है, इनके पास हमेशा धन बना रहता है। आर्थिक मामलों में ये बहुत भाग्यशाली होते हैं। अब हम दसवीं की बात करें। यदि हमारी मध्यमा उंगली, ये बीच की जो उंगली है, उसका ये अग्रभाग नुकीला हो तथा ये हमारी सन लाइन पे कोई सूर्य रेखा आ रही हो, इस पे लंबी सूर्य रेखा हो, उस पर कोई नक्षत्र न हो, क्रॉस या तिल का निशान न हो, तो व्यक्ति राजनीति के क्षेत्र में बहुत नाम कमाता हो और धन के मामले में सदा परिपूर्ण रहता है। दोस्तों, एक छोटा सा विश्लेषण था। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसको लाइक और शेयर ज़रूर करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।